Hello students, today's subject maths, है ना? School Maths है, School Maths जो भूख है, उसका हैodah page number two Page number two में हम देखेंगे हाँ पे First Day हम लोग पढ़े big and small, है ना? Big and small, big मतलब होता है बड़ा और small मतलब होता है चोटा आज हम देखेंगे bigger and smaller bigger मतला, वही है, बड़ा है, ना, सबसे बड़ा, और smaller मतला सबसे छोटा, तो यहाँ पर देखते हैं, bigger, bigger मतला, सबसे बड़ा है, ना, smaller, smaller मतला, सबसे छोटा, ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं, bigger tree, यहाँ पर क्या है, bigger tree, smaller tree, सबसे बड़ा पेर, सबसे छोटा पेर, ठीक ह तो आप देखते हैं, tick the tick, tick मतलब right के चिन्दा लगाना हमाँ पे, tick the bigger and cross the smaller मतलब क्या करना है आपके, जो सबसे बड़ा है, उसमें हम tick लगाएंगे, right का tick लगाएंगे और जो छोटा है, मतलब smaller, जो सबसे छोटा है, उसमें क्या करेंगे, ये cross करेंगे है ना तो ये page number 2 का आप अपने book में complete कर लेंगे, तो देखते हैं, चलिए, bigger तो इन दोनों में आपको कौन सर लग रहा है, bigger, bigger मतलब बड़ा, ना, बहुत बड़ा तो bigger ये है bigger, तो इसमें हम क्या करेंगे, bigger में, right का शिन्दा लगाएंगे, तो ये bigger जो place दिया है, उसमें क्या करोगे आप, right का tick लगाना है आपको, है ना और जो smaller है, smaller है, उसमें क्या करेंगे हम लोग, cross, तो ये छोटा वाला है, तो इसको हम क्या कहेंगे, smaller, है ना तो smaller और bigger अब देखिए next देखिए यहाँ पर तो यह जो बड़ा वाला है वो bigger ना bigger तो इसमें हम क्या कर देंगे tick right यहाँ पर place दिया हुआ है आपके book में और यहाँ पर करेंगे हम cross क्योंकि यह चोटा वाला फीश है और यह बड़ा वाला फीश है तो bigger fish and smaller fish तो smaller fish में क्या क करोगे cross करोगे और bigger fish में जो है tick लगाओगे right का tick है ना next देखते हैं अब यहाँ पर देखिए bigger and smaller तो इसमें big बड़ा वाला कौन सा है यह है ना तो यह tick लगा दिये और यह smaller तीक है अब यहाँ पर देखते हैं duck तो यह bigger और यह चोटा वाला smaller ठीक है तो इसको आप अपना copy में sorry book में complete कर लेंगे ठीक है bigger का मतलब समझा है बहुत बड़ा है ना और smaller का मतलब छोटा next देखते हैं doll and sort tall and sort tall मतलब होता है लंबा sort मतलब भी होता है छोटा small मतलब जैसे छोटा होता है रैसे हीAS ही • सोट मतलब भी छोटा होता है तो यहाँ पर देखते हैंतर यह जिराफ हैना और यह zebra तो जिराब बहुत बढ़ा होता है और zebra छोटा होता है हैना जिराब जो है लंबा होता है tall इसको बलते हैं tall and sort आप देखें यहाँ पे tick right the tall and cross the sort तो जो लंबा है उसमें हम क्या करेंगे right का चिन्था लगाएंगे और जो salt, छोटा है, उसमें हम क्या करेंगे, cross करेंगे तो सबसे पहले देखे, यह first का है, यहाँ पर दिया हुआ है place ना, यहाँ पर place नहीं दिया हुआ है इसमें, तो क्या करेंगे, इसमें यह tick लगा देंगे तीक है, और यह यहाँ पर cross, उपर भाग में करेंगे, यह right का चिन्धा लगा दिये और यह जो salt है, उसमें क्या करेंगे, cross, अब यहाँ पर देखिए, तो man से है ना, two man अब उसमें जो है, first वाला जो man है, जो first वाला जो man है, वो क्या है, tall, लंबा है और second वाला जो man है, वो क्या है, salt, तो यहाँ पर हम क्या कर देंगे, cross, तीक है, समझा रहा है ना, सबसे पहला जो picture है, यह है, tall, यह tall और यह है, salt, salt, salt में हम cross करेंगे, अब यहाँ पर दिखते हैं, यहाँ पर ही, है ना, tall and salt तो जो tall है, जो लंबा है, उसके उपर हम क्या करेंगे, right का चिन्ह लगाएंगे और जो salt है, छोटा है, उसमें क्या करेंगे, cross करेंगे, तीक है, next देखते हैं, page number 3 का हो गया, complete, page number 4 अब इसमें देखिए, taller and shorter, taller and shorter, उसका भी मतलब होता है, long, sort का मतलब होता है, चोटा, ठीक है टॉलर का मतलब क्या होता है लंबा और सोटर का मतलब होता है छोटा चीक है आप देते हैं आप टीक दा टॉलर एंड क्रोस दा सोटर तो जो टॉलर है जो लंबा है जो लंबा है उसमें क्या करेंगे हम राइट का टीक लगाएंगे अब ये दोनों पेड में जो है जो दोनों ट्री में, कोकोनट ट्री में, आपको कौन सा टॉलर लग रहा है, मतलब लंबा लग रहा है ना, टॉलर, तो ये, this one is टॉलर, अब this one is सौर्टर, चीक है, तो ये हम उपर में लगा देंगे, तिक, और ये यहाँ पर क्रॉस, चीक है, आप बोटल को देखिए, यहाँ पर टू सौर्टर, टॉलर मतलब लंबा और सौर्टर मतलब छोटा, अब यहाँ पर देखिए, ये हैं, टॉलर, this one is सौर्टर, तो अपना बूप में करते जाएंगे है ना, वीडियो देखते जाएंगे और अपना बूप को कम्प्लीट करते जाएंगे, अब यहाँ पर देखिए, जिराफ यह है, टॉलर, सौर्टर, टीक है, तो यहाँ पर क्या करना है आपको जो टॉलर है, उसमें आप राइट का चिन्धा लगाओगे, और जो सौर्टर है, उसमें क्रॉस करोगे, क्रॉस का चिन्धा लगाओगे है ना, तो यह हो गया पेज नंबर 4 का, तो इसको 2, 3, 4, 2, 3, 4, page number आप क्या कर लोगे, complete कर लोगे, ठीक है, book को भालना है इसमें है न, copy में लिखने का नहीं है, यह book में भाल लेंगे, और मेरे पास send करते जाएंगे, okay, thank you.